हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं आलू मटर की सब्ज़ी। आलू मटर बनाने के लिए पहले हम आलू को काटकर अच्छे से धो लेंगे। हम मटर को भी छीलकर अच्छे से साफ़ कर लेंगे। अब कढ़ाई को गरम करेंगे। इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। जब तेल गरम हो जाए तो इसमें डाल देंगे अपने आलू को और इसे बीच बीच में चलाते हुए आलू के गोल्डन और नरम होने तक पका लेंगे। आलू गोल्डन हो गए हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं। उसी कढ़ाई में हम फिर से तेल डालेंगे और जब तेल गरम हो जाए, डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे प्याज के गुलाबी होने तक भून लेंगे। अब इसमें डालेंगे मसाले, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर, स्वादानुसार नमक। अब मसालों को थोड़ा सा पानी डालकर हल्का सा भून लेंगे। मसाले भुन गए हैं। अब इसमें डालेंगे टमाटर और इसे जब तक भूनेंगे जब तक टमाटर गल ना जाए और मसाले तेल ना छोड़ दें। अब इसमें डाल देंगे मटर, इसे दो मिनट पका लेंगे। अब डालेंगे आलू को और आलू और मटर को तीन से चार मिनट मसालों के साथ पका लेंगे। अब इसमें डाल देते हैं एक कप पानी। और ढक्कन लगाकर इसे पाँच मिनट पकने देंगे। पाँच मिनट हो गए हैं। अब इसे चेक कर लेते हैं। अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच कसूरी मेथी, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, बारीक कटा हरा धनिया। इसे ढककर एक मिनट और पका लेंगे। ये देखिए हमारी आलू मटर तैयार है। आलू मटर की सब्ज़ी तो आप हमेशा बनाते हैं, एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई करें। आपको अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय।